Hello, welcome to your new direction. यह वीडियो उन छात्रों के लिए है, उन लाखों छात्रों के लिए है जिनको इंतजार है उत्तर प्रदेश में नई tgt pgt शिक्षक भर्ती, और वो भी सत्ताईस हजार पदों पर नई tgt pgt शिक्षक भर्ती आए, इसका इंतजार अगर आपको है तो ये वीडियो आपके लिए है। क्योंकि जब शासन स्तर से वार्ता हुई है अभी हाल ही में, कई बार विक्की खान सर की युवा मोर्चा की तरफ से, युवा मंच की तरफ से बहुत सारी वार्ताएं हुई हैं, तो उस वार्ता के माध्यम से चयन बोर्ड के सामने से जो बातें निकल कर आई कि अब जो tgt pgt शिक्षक भर्ती है वो सत्ताईस हजार पदों पर नहीं होगी। जी हाँ, अब बताया जाता है कि केवल पाँच हजार के अंदर ही कुछ पदों पर नई tgt pgt शिक्षक भर्ती का जो विज्ञापन है वो जल्द यहाँ पर जारी होगा। लेकिन सत्ताईस हजार पदों पर अधियाचन को लेकर यहां पर बड़ी अपडेट है। दोस्तों, ये मेल आज की है, यहां पर आप देखेंगे चौदह अप्रैल दो हज़ार बाईस को। विषय है माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में सदस्यों की तत्काल नियुक्ति करने, यानी सदस्य जो चयन बोर्ड में सदस्य होते हैं उनकी यहाँ पर नियुक्ति के लिए भी कहा गया है, क्योंकि उनकी नियुक्ति नहीं है और इसी कारण से भर्ती भी रुकी हुई है। सत्ताईस हजार रिक्त पदों पर चयन प्रक्रिया शुरू करने के संबंध में ये मेल यहाँ पर सीएम ऑफिस को किया गया है अनिल जी के माध्यम से, जो कि युवा मंच के अध्यक्ष हैं। यहाँ विषय आप देखेंगे कि सत्ताईस हजार पदों की मांग की गई है और बताया गया है कि जो सत्ताईस हजार पदों की चयन प्रक्रिया है उसकी खबरें जो हैं वो विभिन्न समाचार पत्रों में पिछले छह महीने से लगातार प्रमुखता से यहाँ पर प्रिंट की जा रही थी और जो अधियाचन की जानकारी थी वो भी यही थी कि सत्ताईस हजार पदों पर ही चयन बोर्ड को अधियाचन प्राप्त हुआ है। यहाँ पर आप देखेंगे चयन बोर्ड को जो अधियाचन है रिक्त पदों का वो सत्ताईस हजार पदों पर है, लेकिन एकदम से चयन बोर्ड के माध्यम से ये घोषणा कर देना कि लगभग हम पाँच हजार के अंदर नहीं सैंतालीस सौ पदों पर नई tgt pgt शिक्षक भर्ती करेंगे, ये छात्रों को हैरान करने वाली अपडेट थी। इसीलिए यहाँ पर इस ज्ञापन को मुख्यमंत्री जी को भेजा गया है। सदस्यों की नियुक्ति पहले की जाए, क्योंकि जब तक सदस्यों की नियुक्ति नहीं होगी तब तक भर्ती नहीं आएगी। आप देखेंगे यहाँ बताया गया है कि सत्ताईस हजार पदों पर अधियाचन होने के बाद भी पाँच हजार पदों का ही अधियाचन प्राप्त हुआ है। ऐसी घोषणा चयन बोर्ड के माध्यम से अब लगातार यहाँ पर की जा रही है। तो इसकी जानकारी उपलब्ध कराना, शिक्षकों के सही पदों का सृजन करना, सही जानकारी उपलब्ध कराना, ये सभी चीज़ों के लिए इस ज्ञापन को भेजा गया है और कहा गया है कि जल्द से जल्द रिक्त पदों का डेटा और एकत्रित किया जाए, उन्हें बढ़ाया जाए, सदस्यों की नियुक्ति की जाए और जल्द से जल्द सत्ताईस हजार नई tgt pgt शिक्षक भर्ती का जो यहाँ पर विज्ञप्ति है वो जारी की जाए। अनिल सिंह अध्यक्ष युवा मंच की तरफ से इस मेल को किया गया है। तो उम्मीद है इस पर जल्द कुछ कार्रवाई होगी। पदों की संख्या बढ़नी चाहिए, साथ में सदस्यों की नियुक्ति हो, ताकि जो भर्ती प्रक्रिया है, जो विज्ञापन है, वो जल्द से जल्द उत्तर प्रदेश में आ सके और छात्र आवेदन करने के साथ नौकरी पा सके। तो फिलहाल इस भर्ती की अगली जो भी अपडेट आएगी वो आपके साथ शेयर की जाएगी। उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें।